हेलो बच्चों। वेल, पिछले सेशन में हम लोगों ने या पिछले क्लास में हम लोगों ने जो है सीरियल्स के बारे में जाना, हमने ये जाना था सबसे पहले कि इंडिया में अलग-अलग तरह की मिट्टी है, इंडिया में अलग-अलग तरह का क्लाइमेट आपको मिलेगा अलग-अलग क्षेत्रों में, और इस वजह से जो है इंडिया में लगभग सब तरह की फसलें जो हैं वो उगाई जाती हैं। ऑलराइट, और जैसे जिसमें कि हमने सीरियल्स के बारे में देखा, पल्सेस के बारे में देखा और फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के बारे में देखा। Now we are going to talk about spices, मसाले। India is famous all over the world for its spices. India जो है वो पूरी दुनिया में फेमस है अपने मसालों के लिए। Spices make food tastier by giving a special flavour to different food items. मसाले जो हैं वो खाने को और ज़्यादा स्वादिष्ट बनाते हैं डिफरेंट फूड आइटम्स को अलग-अलग स्पेशल फ्लेवर देकर। Spices also help in the digestion of food. मसाले जो हैं वो फूड के डाइजेशन में भी मदद करते हैं। Some common Indian spices are, अब भारत के कुछ कॉमन जो है मसाले क्या-क्या हैं, तो टर्मरिक या हल्दी, लाल मिर्ची या रेड चिली, फेनुग्रीक, मेथी, क्लोव या लौंग, सैफरन या केसर, कार्डमम या इलायची, और इसके अलावा जो है ऐसा फेटिगा या फिर हींग। आप में से किसी के भी घर के किचन में ये मसाले जरूर मिल जाएंगे आपको। अब स्पाइसेस के अलावा जो है फूड में तो और भी एडिबल ऑयल्स का भी रोल होता है ना, तेल में ही ना हम लोग खाना पकाते हैं। Now most Indian foods are cooked in ghee और ऑयल। ज़्यादातर भारतीय खाना जो है वो घी या तेल में पकाया जाता है। Ghee and oils in limited amount are useful for us. तो घी या तेल सीमित मात्रा में जो है वो हमारे लिए उपयोगी है। Mustard oil, groundnut oil, sunflower oil and palm oil are some of the common edible oils. तो मस्टर्ड ऑयल सरसों का तेल हो गया है ना, फिर जो है ग्राउंडनट ऑयल या मूंगफली का तेल हो गया, सनफ्लावर का तेल सूरजमुखी का तेल हो गया, या फिर पाम ऑयल जो है पाम के ट्री से जो तेल निकाला जाता है। तो ये सब जो है कुछ कॉमन एडिबल ऑयल्स हैं, ये खाने में प्रयोग होने वाले ऑयल्स हैं। In Kerala coconut oil is used for cooking. Kerala में कोकोनट ऑयल जो है वो खाना बनाने के काम में आता है। अब आप बताइए तो आपके घर में कौन सा कुकिंग ऑयल यूज होता है बच्चों, क्या आप बता सकते हैं?
ज़्यादातर जो है इधर जो है आपको सरसों तेल का यूज दिखता है या फिर जो है पाम ऑयल का भी कुछ लोग यूज करते हैं और सनफ्लावर का भी करते हैं, है ना। अब चलिए ऑयल के बाद या एडिबल ऑयल के बाद हम बेवरेजेस की बात करें। बेवरेजेस मतलब कि वो ड्रिंक्स जो कि हम, वो, वो प्रोडक्ट्स जो कि हम पीते हैं नॉर्मली पानी वानी के साथ मिक्स करके। तो tea, coffee and cocoa are the drinks which we all enjoy. Okay, चाय, कॉफी और कोकोआ जिससे कि चॉकलेट बनता है, ये कुछ ऐसे ड्रिंक्स हैं जो कि हम सब जिसका आनंद लेते हैं। Now in North India tea is preferred to coffee. North India में लोग कॉफी से ज्यादा क्या पसंद करते हैं? टी या चाय को। In South India people drink coffee more than tea. South India में लोग जो है चाय से ज्यादा कॉफी पीते हैं। Tea gardens are found mainly in Assam hills and Nilgiri hills. तो चाय के बागान जो है वो मुख्य रूप से असम के पहाड़ियों में और नीलगिरी की पहाड़ियों में जो है मिलते हैं। अब इसके बाद और क्या है हमारे फूड में? डेयरी प्रोडक्ट्स। दूध भी तो हम लोग बहुत कंज्यूम करते हैं ना, या milk products. In India people also consume a lot of milk and milk products like cheese, butter and curd. तो भारत में जो है लोग ढेर सारा जो है दूध और दूध के प्रोडक्ट जैसे कि चीज, बटर और कर्ड या दही, ये सब भी यूज करते हैं। Indians are also very fond of sweets. भारतीय जो हैं वो तो मिठाई के भी बड़े आशिक हैं ना। Different kinds of sweets made of dairy products are quite popular in different parts of the country. तो अलग-अलग तरह की मिठाइयाँ जो कि डेयरी प्रोडक्ट्स से बनी है, ये जो है देश के डिफरेंट हिस्सों में काफ़ी पॉपुलर हैं। A large number of Indians also eat meat, chicken and fish. काफ़ी ज़्यादा संख्या में भारतीय जो हैं वो मांस, चिकन और मछली भी खाते हैं। People who eat these foods are known as non-vegetarians. तो वो लोग जो कि ये सब फूड खाते हैं, मांस, मुर्गा और मछली, ये सब जो है नॉन वेजिटेरियन कहलाते हैं। People who do not eat meat, chicken and fish are called vegetarians. और वो लोग जो कि मांस, मुर्गा और मछलियां नहीं खाते हैं वो वेजिटेरियन कहलाते हैं। बाय द वे, आप दो चीज़ों का नाम बताइए अब जो कि आपके फेवरेट है। सॉरी, दूध से बने दो चीज़ों का नाम बताइए जो कि आपका फेवरेट हो। फटाफट सोच के बताइए तो।
Great. Now we will talk about special foods. You know, some dishes of a region become so popular that they become a symbol of that region. किसी क्षेत्र के कुछ डिशेज जो हैं, कुछ पकवान जो हैं, वो इतने पॉपुलर हो जाते हैं कि वो जो है उस रीजन का सिंबल बन जाते हैं, प्रतीक बन जाते हैं। Now here are some special food foods eaten by people in different states of our country. तो यहाँ पर जो है कुछ स्पेशल फूड्स जो हैं उनके, उनका जो है लिस्ट आपको मिलेगा जो कि डिफरेंट स्टेट्स में लोग खाते हैं। हेलो, तो स्पेशल फूड्स में क्या है भाई? तो मक्की की रोटी एंड सरसों का साग, भाई पंजाब का हो गया ये तो। रसगुल्ला वेस्ट बंगाल, दाल, दाल बट्टी and churma Rajasthan, and then sambar dosa ये साउथ इंडिया का हो गया ये स्पेशल डिश। वेल, हमारे यहाँ का स्पेशल डिश क्या है आप अपने क्लासमेट्स के साथ जरूर शेयर करिएगा, है ना। वैसे देखिए भेलपुरी महाराष्ट्र का फेमस है, ढोकला गुजरात का, लिट्टी चोखा हमारे बिहार का फेमस है, और समोसा एंड कचौड़ी ये यूपी का फेमस हो गया। ऑलराइट, तो अलग-अलग जगहों की अलग-अलग खास चीजें हैं ये, राइट। और आपने इसमें से कितने चीज़ों को खाया होगा? I think आप इसमें से ज़्यादातर फूड आइटम्स को तो ट्राई ज़रूर कर चुके होंगे, क्योंकि अब जो है पूरे देश का स्वाद जो है वो सब जगह मिल जाता है, है कि नहीं? अब आपका फेवरेट कौन सा होगा that you can share in your class. अब अगला चीज जो कि <clears throat> इन सभी डाइटरी हैबिट्स को एक साथ लाता है वो है बेटा ट्रांसपोर्टेशन, यातायात। Now, although all types of food grains, fruit and vegetables are not grown in every state of India, but they are made available even at the places where they are not grown. तो यद्यपि सब तरह का अनाज, फल और सब्जी जो है भारत के सभी राज्यों में नहीं उगाया जाता है, लेकिन इन चीजों को उन जगहों पर भी अवेलेबल करवा दिया जाता है जहां पर कि वो नहीं उगाए जाते हैं। अब ऐसा कैसे होता है? अब बताइए कि हमने क्या देखा कि भाई हिमाचल में सेब उगाया जाता है, लेकिन हम तो इधर खाते हैं अपने चौक पे बैठ के, और हमारे यहाँ जो है आम उगाया जाता है वो जो है लोग दूसरे देशों तक में जाके खा लेते हैं, है कि नहीं? तो हम नागपुर के संतरे खा रहे हैं या फिर हिमाचल के एप्पल्स खा रहे हैं, कहीं और का चीकू खा रहे हैं या फिर कहीं का नारियल खा रहे हैं, ऐसा कैसे होता है?
पंजाब में उगाया हुआ गेहूँ साउथ इंडिया में लोग खा रहे हैं या चावल, ये कैसे हो रहा है? Well, all this happens through transportation. Okay, food grains, fruit and vegetables are transported all over India by quick means of transport. तो अनाज, फल और सब्जियाँ जो हैं इन्हें पूरे इंडिया भर में ट्रांसपोर्ट किया जाता है यातायात के तेज साधनों के द्वारा, जैसे कि truck, railways, right. All this has resulted in a big change in the food habits of people. तो इस ट्रांसपोर्टेशन की वजह से जो सभी तरह के खाने का सामान सब जगह पहुँच जाता है देश भर में, तो इससे लोगों के फूड हैबिट्स में काफ़ी बदलाव आया है। तो आपको जो है बिहार में भी लोग जो है वो इडली डोसा और सांभर वगैरह खाते हुए मिल जाएँगे, है कि नहीं? और बेंगलुरु में भी आपको लोग चपाती खाते हुए मिल जाएँगे, या केरला में भी चपाती खाते हुए मिल जाएँगे। So it there has been you know significant changes. तो चलिए बेटा, इस चैप्टर में हम लोगों ने ये पढ़ा कि लोगों का फूड हैबिट जो है वो डिपेंड करता है कि उस रीजन में कौन सी फसल उगाई जाती है। हमारे फूड में जो है cereals, pulses, fruit, vegetables, edible oils, beverages, dairy products और स्पाइसेस, ये सब आते हैं। डिफरेंट तरह के फ्रूट्स और वेजिटेबल्स जो हैं वो देश के अलग-अलग हिस्सों में उगाए जाते हैं। इंडिया जो है वो पूरे दुनिया में प्रसिद्ध है अपने मसालों की वजह से। ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज की डेवलपमेंट की वजह से जो है फूड आइटम वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं और सबके लिए जो है वो अवेलेबल होते हैं, राइट। सो वेल बच्चों, that's the end of this chapter. I hope कि आपको पूरा समझ में आ गया हो और आप जो है अब चैप्टर एंड क्वेश्चंस का आसानी से आंसर कर सकते हैं। Alright, bye bye.